नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दो दिनों पहले जब मैंने इस न्यूज़ को पढ़ा था तो काफ़ी एक कॉमन सा न्यूज़ लगा था, जिसको पढ़ के पहली नज़र में ऐसा महसूस हुआ था कि अगर आप कहीं पे भी काम करते हैं तो किसी न किसी बात को लेके उस डिपार्टमेंट में या उस ग्रुप में बकझक हो जाता है। लेकिन बीते 24 घंटों में pooja khedkar के बारे में ऐसे ऐसे इन्फॉर्मेशन निकल के आए जिसको पढ़ के कोई भी ये कह सकता है कि बहुत ही बड़े पैमाने पे फ्रॉड हुआ है। क्योंकि ये मामला अभी भी कोर्ट में नहीं पहुंचा है, इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ है, तो इसलिए एग्जैक्टली फ्रॉड हुआ ही है ये बात बहुत ही असर्टिव तरीके से कहना मुश्किल है या नहीं कहना चाहिए। लेकिन फिर भी हमारे पास सफिशिएंट प्रूफ है जिसको देख के या जिसको पढ़ के कोई भी कह सकता है कि pooja khedkar ने कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंट के साथ हेर फेर किया है। इसी बीच अगर बात किया जाए upsc के बारे में तो कम से कम भारत में upsc को लेके यही परसेप्शन है कि ये एक अभेद्य किला है और upsc जो करता है वो सही करता है। तो कहीं ना कहीं upsc का जो प्रोसेस है उसके ऊपर भी सवाल उठता है और वैसे डिपार्टमेंट्स जो डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करते हैं ज्वाइनिंग देने के पहले उनके ऊपर भी सवाल उठता है। सो नॉर्मली क्या होता है कि जब आप upsc या स्टेट पीसीएस के एग्जाम देते हैं तो इसके सिलेबस काफी बड़े होते हैं और काफी डाइवर्स होते हैं। तो जब आप इतने सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं आपके जो विचार होते हैं वो काफी बदल जाते हैं, या बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि एक आम इंसान के विचार से आपका विचार कहीं ऊपर पहुंच जाता है। तो उसी के कारण क्या होता है, कहीं ना कहीं आपके अंदर जो मटेरियलिस्टिक दुनिया को लेके जो सोचने का तरीका है या जो अटैचमेंट होता है वो भी कम हो जाता है। लेकिन अगर हम बात करें pooja khedkar के मामले में तो जिस तरीके से इन्होंने अपने जूनियर ऑफिसर्स को मैसेज किया या डिमांड किया कि इनको स्पेसिफिक कैबिन चाहिए, इनको स्पेसिफिक गाड़ियां चाहिए, ये पढ़ के कहीं से भी नहीं लगता है कि ये एक probationary ऑफिसर है जो अभी-अभी अपने ट्रेनिंग को कंप्लीट किए हैं या इनफैक्ट अभी भी वो ट्रेनिंग में ही है। जैसा कि हमें पता है कि गवर्नमेंट सर्विसेज में कुछ एक सर्टन रिजर्वेशंस होते हैं उन लोगों के लिए जो किसी भी तरीके से एक आम इंसान के तरफ फिट नहीं है। कहने का मतलब है कि अगर आपके बॉडी में कोई प्रॉब्लम है तो गवर्नमेंट उस चीज को कंसिडर करते हैं और कोशिश करते हैं कि जो हमारा समाज है उसमें सभी लोगों को अकोमोडेट किया जाए। लेकिन बात अगर किया जाए pooja khedkar के बारे में तो जिस तरीके से इन्होंने अपने मेंटल डिसेबिलिटीज को बताया है या अपने ओबीसी बैकग्राउंड को बताया है और जिस तरीके से इन सब के बारे में ये सर्टिफिकेट या मेडिकल रिपोर्ट प्रेजेंट किए हैं, कहीं ना कहीं इन सभी के ऊपर में सवाल है। अगर आप किसी भी तरीके से ये कहते हैं कि आप में मेंटल डिसेबिलिटीज हैं तो आपको एक आईएएस ऑफिसर का पोस्ट कैसे मिल सकता है? सो, किसी भी तरीके से अगर आपको इतना रिस्पॉन्सिबल पोजीशन मिलता है, पोस्ट मिलता है, और वो अगर साथ में ये क्लेम करता है कि उसके अंदर मेंटल डिसेबिलिटीज है, तो किस तरीके से आप आईएएस और आईपीएस का पोस्ट को संभाल सकते हैं, जो कि किसी भी डिस्ट्रिक्ट में हम कह सकते हैं कि the most important position होता है। और उसके बाद क्या होता है कि नॉर्मली अगर हम किसी भी काम को करते हैं या करना चाहते हैं तो उस काम को करने में एक सर्टन टाइम लगता है। लेकिन जिस तरीके से pooja khedkar अपने आप को इंट्रोड्यूस करती हैं अपने जूनियर ऑफिसर को और बैक टू बैक उनको मैसेजेस भेजती हैं और अपने जो डिमांड्स होते हैं उसके बारे में वो कॉन्टिन्यूअसली इंक्वायरी करते हैं, और उसके बाद जिस तरीके से शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है ये कहीं ना कहीं बता रहा कि वो काफ़ी एग्रेसिव हैं और जो उनका डिमांड है उसको लेके ये काफ़ी कंसर्न्ड है। तो कहीं ना कहीं ये सब जो प्रॉपर्टीज होते हैं वो किसी भी तरीके से एक सिविल सर्वेंट का प्रॉपर्टी नहीं होता है। और जब आप किसी भी चीज़ को कॉन्टिन्यूअसली फॉलो अप करते हैं और खास करके जब आपके अपने पर्सनल डिमांड होते हैं तो वो भी बताता है कि आप किस तरीके से सोसाइटी को देखते हैं और किस तरीके से अपने पोजीशन को देखते हैं और समझते हैं। जितने भी लोग हमारे बीच में upsc एग्जाम दे रहे हैं या अपीयर कर चुके हैं उनको पता है कि 841 रैंक लाने के बाद आपको, आपको ias का पोजीशन नहीं मिलता है। लेकिन जिस तरीके से ये अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं ओबीसी बैकग्राउंड में और अपने मेंटल डिसेबिलिटीज के सर्टिफिकेट्स वगैरह देते हैं, और मल्टीपल टाइम्स ऐसे हुए कि इनको मेडिकल करवाने के लिए जाना था जहां पे इनको सर्टिफिकेट्स मिलते हैं या मेडिकल सर्टिफिकेट मिलते हैं, उन सारे टेस्ट को या उन सारे डेट्स को ये स्किप करते हैं और उसके बावजूद इनको ias का पोजीशन मिल जाता है। और साथ में अगर बात किया जाए तो इनके पास एक Audi गाड़ी है और ये Audi गाड़ी भी इनके फैमिली के नाम पर रजिस्टर्ड नहीं है बल्कि किसी प्राइवेट कंपनी के नाम पर रजिस्टर्ड है। तो कहने का मतलब है कि जब आप एक गवर्नमेंट ऑफिसर होते हैं तो आपको एक सर्टन प्रोटोकॉल फॉलो करना होता है। जैसा कि हमें पता है कि भारत में जो लाल बत्ती का कल्चर इसको खत्म कर दिया गया है, उसके बावजूद ये अपने प्राइवेट गाड़ी का इस्तेमाल करती हैं और उसके ऊपर लाल बत्ती का इस्तेमाल किया जाता है और साथ में वो तमाम स्टिकर्स लगाए जाते हैं जो कि सिर्फ परमिटेड है आपके सरकारी गाड़ियों के ऊपर। अगर आप किसी भी तरीके से ओबीसी का नॉन क्रीमी लेयर में बिलोंग करते हैं तो आपके जो एनुअल इनकम होते हैं वो 8 लाख तक होते हैं। लेकिन वहीं पे अगर इनके बारे में बात किया जाए तो इनके पास लगभग जो अलग-अलग मीडिया से रिपोर्ट किए जा रहे हैं उसके हिसाब से इनके पास कुछ 20-25 करोड़ का इनके पास प्रॉपर्टी है। तो नॉर्मली अगर आप इन सब डॉक्यूमेंट्स को भी पढ़ेंगे या आर्टिकल्स को पढ़ेंगे तो इसको पढ़ के कोई भी कह सकता है कि कहीं ना कहीं बहुत ही बड़े पैमाने पे हेरफेर किया गया है। ये हमारे सामने एक लेटेस्ट विजुअल आ रहा है जहां पे ये pooja khedkar की मां है जो कि किसानों को पुणे में धमकाते हुए दिख रही है और पिस्टल का इस्तेमाल कर रही है और साथ में कुछ बाउंसर्स को भी कैरी कर रही है। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से इनका बिहेवियर है या इनके पिताजी का बिहेवियर है, एग्जैक्टली ये नहीं मालूम चला है अब तक कि इनके पिताजी भी एक रिटायर्ड ias थे या नहीं, लेकिन ऑलमोस्ट हर जगह ये मेंशन किया जा रहा कि इनके पिताजी भी एक हाई रैंकिंग गवर्नमेंट ऑफिशियल रह चुके हैं। और साथ में अगर बात किया जाए इनकी माताजी का, जिनका नाम मनोरमा Khedkar है, इनके बारे में अब तक के रिपोर्ट के हिसाब से ये एलिगेशन है कि ये पुणे में जो किसान है उनके जमीन को छीनना चाहते थे और बहुत हद तक कैप्चर भी करने का प्रयास किया गया है। और जब किसान थाने में जाते हैं रिपोर्ट लिखवाने के लिए तो इनके रिपोर्ट को नहीं लिखा जाता है। तो कहने का मतलब है कि हमारे सामने ये बहुत ही एक क्लासिकल एग्जाम्पल है जो बताता है किस तरीके से एक सिस्टमैटिक फेलियर होता है, और जब एक सिस्टमैटिक फेलियर होता है तो जो पावरफुल लोग होते हैं वो सत्ता में काबिज हो जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है कि जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ होता है वो कुछ सीमित लोगों के पास ही रहता है। और साथ में अगर बात किया जाए तो इनके ऊपर टोटल 22 पेंडिंग चालान है जिसका जो कॉस्ट पड़ता है या जो फाइन देना इनको पड़ेगा वो पड़ेगा सत्ताईस हजार रुपए का। तो किसी भी तरीके से इनके जो लक्षण हैं या किसी भी तरीके से इनका जो बिहेवियर है वो एक आईएएस के पोजीशन को सूट नहीं करता है। और ये एग्जैक्टली वो गाड़ी है जिसके ऊपर ये वीआईपी नंबर प्लेट का इस्तेमाल किए हैं और तकरीबन सभी तरीके का जो गवर्नमेंट के स्टिकर्स होते हैं उसको लगाया गया है। और उसके बाद ये हमारे लिए भी सोचने वाली बात है कि अगर ये न्यूज़ पब्लिक डोमेन में नहीं आता तो ये सक्सेसफुली इनका जो रॉब था या जो किसानों की ज़मीन को हड़पा गया या हड़पने का जो अटेम्प्ट किया गया वो कॉन्टिन्यूअसली चलता रहता। तो कहीं ना कहीं जो राज्य सरकार है, जो लोकल अथॉरिटी है, उनके बिना परमिशन का ये सारे काम नहीं हो सकता है और कहीं ना कहीं upsc को भी अपने अंदर इंट्रोस्पेक्ट करना पड़ेगा और गवर्नमेंट को इन सारे चीज़ों को एक बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से इन्वेस्टिगेट भी करना होगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Good bye.